हेलो दोस्तों, मैं हूं गुलरेज और आप देख रहे हैं Takniki Gyan. और आज मैं आपसे बात करने वाला हूं firewall के बारे में। तो दोस्तों, firewall एक ऐसी दीवार होती है जिसको जो है आग भेद नहीं सकती। मतलब अगर हम एग्जांपल के लिए देखें तो एक कमरा मान लीजिए कोई जो firewall से बना हुआ है, तो अगर उस कमरे के बाहर कोई आग लगती है तो वो आग उस कमरे के अंदर नहीं आ पाएगी, और अगर आग उस कमरे के अंदर लगी है तो वो आग उस कमरे के बाहर नहीं जा पाएगी। तो ये तो बात हो गई firewall की नॉन टेक्निकल वे में। अब ज़रा हम कंप्यूटर में, टेक्नोलॉजी में इसको समझ लेते हैं कि ये हमें कैसे जो है फ़ायदा पहुंचाती है firewall. तो दोस्तों, firewall जो है वो क्या करती है कि जैसे आपने कभी अपने कंप्यूटर के अंदर, अपने पीसी के अंदर नेटवर्क सेटिंग्स में स्टेटस में देखा होगा, जब आपका इंटरनेट कनेक्शन ऑन होता है तो उस टाइम दो चीज़ें वहाँ पे शो होती हैं। एक होता है पैकेट सेंट, एक होता है पैकेट्स रिसीव। तो ये जो पैकेट सेंड और रिसीव होते हैं ये क्या होते हैं कि जब भी आप किसी वेबसाइट के ऊपर लॉगिन करते हैं, उस वेबसाइट के ऊपर जाते हैं, उसको कुछ भी देखते हैं, तो वहाँ पे क्या होता है कि आपका जो I S P होता है, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, और जो आपका I P address होता है, तो आपका I P address वहाँ से कुछ I S P जो है आपके I P address, तो आपका जो वहाँ पे I S P होता है तो वो आपके I P address के थ्रू उसको कुछ पैकेट्स जो है सेंड करता है वेबसाइट को। एक तरह से समझ लीजिए कि वो कुछ मैसेज भेजता है कि भाई ये यूजर जो है एक्सेस करना चाहता है इस वेबसाइट को, तो वहां से वापस रिप्लाई आता है उन पैकेट्स का। तो इस वजह से जो है आप उस वेबसाइट को प्रॉपरली एक्सेस कर पाते हैं जब दोनों तरफ से वो कम्युनिकेशन बराबर चलता रहता है। अब इसमें कई बार क्या होता है कि कुछ लिंक्स आपको ऐसे मिल जाते हैं इंटरनेट पे, कुछ वेबसाइट्स के, जब आप गूगल में सर्च वगैरह करते हैं या कहीं और सर्च करते हैं तो आप किसी चीज़ के लिए सर्च करते हैं, उसके बदले में आपको पचास सौ लिंक्स मिल जाते हैं। तो आप उन लिंक्स पे जिस चीज़ को ढूंढ रहे होते हैं उसके लिए क्लिक करते करते अलग अलग वेबसाइट्स पे पहुंच जाते हैं। तो उसमें क्या होता है कि कुछ वेबसाइट्स ऐसी होती हैं जो मैलिशियस वेबसाइट होती हैं, उनके अंदर मालवेयर भरे होते हैं बहुत सारे। तो उस पर जैसे आप क्लिक करते हैं तो वो पीछे से चुपके से डाउनलोडिंग आपके कंप्यूटर में स्टार्ट हो जाती है। अब जो firewall का काम है वो यही काम है, वो ये देखता है कि जिस वेबसाइट के ऊपर आपने क्लिक करा उस वेबसाइट को जो पैकेट्स आपके जा रहे हैं वो सिर्फ उसी वेबसाइट्स को जाएं। बैकग्राउंड में अगर आप कोई डाउनलोडिंग वगैरह वो वेबसाइट स्टार्ट कर देती है तो firewall उसे रोक देती है या आपको मैसेज दे देती है कि भैया ये देखो बैकग्राउंड में चुपके से कुछ डाउनलोडिंग स्टार्ट होने वाली है, आप इसे अलाउ करते हो या डिसअलाउ करते हो। तो वो आपको एक तरह का मैसेज आ जाता है firewall की वजह से। तो firewall इस तरह से आपको जो है बचा लेती है। अब firewall जो है वो दो तरह की आती हैं, एक होती है हार्डवेयर बेस्ड, एक होती है सॉफ्टवेयर बेस्ड। अब हार्डवेयर बेस्ड जो होती हैं वो तो जो आपके वाईफाई राउटर वगैरह आते हैं उनमें होती है लगी हुई, उनके जो आपकी सेटिंग होती है जब कॉन्फ़िगरेशन करते हैं तो वहीं पे firewall की भी सेटिंग होती है ऑन और ऑफ। तो वो एक बहुत अच्छी सेटिंग है। जब भी आप अपने ऑफिस में या कहीं भी घर में अगर आपने वाईफाई लगाया हुआ है तो firewall को आप हमेशा ऑन रखिए। उससे क्या होगा कि आपका जो है डेटा सिक्योर रहेगा, जो भी आप काम करेंगे एक तो आप बचे रहेंगे उससे, अननोन कोई आपके कंप्यूटर में घुस नहीं पाएगा। अगर मान लीजिए किसी ने आपका जो है पासवर्ड भी देख लिया है तो भी वो आपके कंप्यूटर से कनेक्ट जल्दी से हो नहीं पाएगा अगर आपका वाईफाई का ऑन रहेगा firewall. तो firewall का ये हार्डवेयर का बेनिफिट हुआ। अब सॉफ्टवेयर में जो firewall आती है वो आपको मिलती है, एक तो विंडोज़ के अंदर मिल जाती है windows firewall, अगर आपने देखा होगा सिस्टम सिक्योरिटी के अंदर जाके सेटिंग्स में आपको मिल जाती है। और अलग अलग firewall सॉफ्टवेयर्स के थ्रू भी मिल जाती हैं आपको। जैसे आप अलग अलग ब्राउजर ब्राउजर कह रहा हूँ सॉरी, अगर आप अलग अलग एंटीवायरस इंस्टॉल करते हैं तो उन एंटीवायरस के साथ भी आपको firewall मिल जाती है। अब चलिए हम एंटीवायरस वाले firewall की बात छोड़ देते हैं, जो इनबिल्ट firewall हमें विंडोज़ के साथ मिलती है उसी की बात कर लेते हैं। तो विंडोज़ की जो firewall है तो उसका मैंने आपको एक काम बताया कि वो आपको कैसे इंटरनेट पर गलत वेबसाइट से, जो मैलिशियस वेबसाइट्स हैं उनसे कैसे बचाती है, वो एक काम हुआ। उसके अलावा भी उसके बहुत सारे काम हैं। उसका उसके अलावा काम जैसे मान लीजिए आपने कहीं से कोई सॉफ्टवेयर किसी पेन ड्राइव से या किसी सीडी के थ्रू कोई मैलिशियस वेब सॉफ्टवेयर डाल लिया, आपको डालना था कुछ और, साथ में कुछ और भी आ गया, और आप उसे जब रन करते हैं तो रन करते टाइम आपकी जो firewall है वो उसे ब्लॉक कर देती है। वो हर सॉफ्टवेयर को, आपके नए सॉफ्टवेयर को ब्लॉक करेगी और आपको एक तरह से वो हाईलाइट करेगी कि भैया देखो ये नया सॉफ्टवेयर इसमें डाला गया है, आप इसे इंस्टॉल करके रन करना चाहते हो या नहीं चाहते। तो वो उसमें भी आपको एक तरह से बहुत फ़ायदा मिलता है, आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाती है कि आपके सिस्टम में क्या आया हुआ है। वो एक बेनिफिट हो गया। दूसरा ये कि आपकी जो इंटरनल firewall होती है, जो कंप्यूटर की सॉफ्टवेयर की firewall होती है, वो भी कई वायरसेस को आने से रोक देती है। मान लीजिए अगर आपकी जो वाईफाई का firewall है उसने अगर नहीं पकड़ पाया और गलती से वो डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गई, जो कोई मैलिशियस सॉफ्टवेयर था या कोई स्पाईवेयर वगैरह था, तो वो आपकी firewall उसे रोक देगी। तो ये firewall जो है <clears throat> कई मायनों में आपके लिए बहुत बेनिफिशियरी साबित हो सकती है। तो इसमें क्या है कि अगर आप अपनी firewall को ऑन रखते हैं तो आपको जो है कोई भी सस्ता सा एंटीवायरस फ्री वाला आप ले लीजिए, आपका काम चल जाएगा। अगर आप इंडिविजुअली यूज़ करते हैं, अगर आपका कोई बिजनेस का काम नहीं है आपके लैपटॉप पे या पीसी पे, तो आप जो है सिर्फ firewall और एक कोई भी हल्के फुल्के एंटीवायरस के साथ अपना काम चला सकते हैं, क्योंकि firewall आपको जो है बहुत सिक्योरिटी प्रोवाइड करती है। तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे कि firewall क्या है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, और अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह की जानकारी से भरी वीडियोज़ लाता रहता हूँ। तो दोस्तों मिलता हूँ फिर मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।